हेलो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और एक बार फिर से स्वागत है आपका पर्यावरण की पुस्तकें के एक नए अंक में। आज जिस किताब की हम चर्चा करने जा रहे हैं वो किताब है ये। ये किताब है the last liberal और इसका हिंदी ट्रांसलेशन हम लेकर आए हैं आपके पास, आखिरी उदारवादी। ये किताब लिखा है ramchandra guha ने, तो पहले जानेंगे लेखक के बारे में और फिर जानेंगे कि ये किताब क्या कहती है। ramchandra guha जो है वो इकोलॉजिकल हिस्ट्री और दूसरी तरीके की जो समकालीन इतिहास है उसके भारत के माने जाने इतिहासकार हैं। इनकी जो दूसरी किताबें हैं इकोलॉजिकल हिस्ट्री पे, ग्लोबल हिस्ट्री ऑफ Environmentalism है और एक how much should a person consume, और इसके अलावा माधव गाडगिल के साथ इनकी किताब है इकोलॉजी एंड इक्विटी, और दूसरी भी और कई सारी किताबें हैं। तो इकोलॉजी को लेकर के और पूरे Environmentalism के हिस्ट्री को लेकर के इनका बहुत अच्छा काम है। और इसके अलावा कंटेम्प्रेरी जो हिस्ट्री है उस पर भी इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं। अगर इस, इस किताब की बात करें तो ये किताब जो है ये एक निबंध की किताब है, इसमें बहुत सारे आर्टिकल्स इनके प्रकाशित हुए हैं। लेकिन ये किताब पर्यावरणीय दृष्टि से इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इसमें जो आर्टिकल्स हैं उसमें से अधिकतर आर्टिकल्स या कहें तो 60-70% आर्टिकल ऐसे लोगों के बारे में जो पर्यावरणविद रहे हैं और पर्यावरण के क्षेत्र में जिन्होंने काम किया है। तो इसकी इसकी जो तारीफ़ है प्रताप, प्रताप भानु मेहता और एम एस गिल जैसे लोगों ने किया है। तो इसमें आइए अब जानते हैं कि इसमें किताब में क्या है। इसमें जो है पहला जो हिस्सा है लोग और जगहें, इसमें बहुत सारे आर्टिकल्स हैं। इसमें मैं कुछ एक आर्टिकल्स के बारे में आपको बताता हूँ। सेवाग्राम के बारे में एक आर्टिकल है जो कि गांधी का आश्रम था और वहाँ पे बताया जाता है कैसे वो पूरी लाइफ जो है वो सस्टेनेबल लाइफ है और वो किस तरीके की ज़िंदगी है जिसके बारे में गांधी कल्पना करते थे। लेकिन इससे जो आगे का आर्टिकल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गढ़वाल में एक गांधीवादी चंडी प्रसाद भट्ट। ये कहानी है उत्तराखंड के गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट की और ये बहुत लेस नोन है, हालांकि इस समय बहुत सारे लोग इनको जान गए हैं। चंडी प्रसाद भट्ट ये चिपको आंदोलन के शुरू करने वाले पहले व्यक्तियों में से एक थे जो 1971-1972 में शुरू हुआ था। और उस समय बहुत सारे पेड़ काटे जा रहे थे। इलाहाबाद की क्रिकेट कंपनी थी जो क्रिकेट का बल्ला बनाती थी और वो वहाँ पे गई और पूरी वो कहानी है। और न सिर्फ इन्होंने चिपको आंदोलन चलाया बल्कि वो एक आंदोलन था जो समाज केंद्रित था, समावेशी था और दूसरी बात कि अहिंसक था, पूरी तरीके से गांधीवादी आंदोलन था। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसमें युवाओं और महिलाओं की बहुत ज़्यादा भागीदारी थी। तो ये जो शहर केंद्रित आज का पर्यावरणवाद है जिसमें कि लोगों की भागीदारी न के बराबर होती है, उस तरह की का आंदोलन नहीं था, वो बहुत सामाजिक भागीदारी और समाज केंद्रित वाला वो आंदोलन था। दूसरी चीज़ ये थी कि वो समाज के सबसे निचले हिस्से से आया था, तो एक तरीके से सामाजिक न्याय को सुनिश्चित करने वाला भी आंदोलन था। और उस आंदोलन के प्रमुख कर्ता धर्ताओं में से एक थे चंडी प्रसाद भट्ट।
चंडी प्रसाद भट्ट ही वो व्यक्ति थे जो उस आंदोलन को दुनिया के सामने पहली बार लाए और उस समय उनके साथ काम करने वाले व्यक्तियों में से अनुपम मिश्र थे, जो कि पहला इतिहास इन्होंने इसका लिखा उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में। उसमें लेखों की श्रृंखला पूरी आई और बहुत सारे उसके फ़ोटोज और चित्र आए। तो ये उनकी कहानी है और ये कहानी आपको ये बताएगी कि कैसे जो भारतीय पर्यावरणवाद है वो यूरोपीय पर्यावरणवाद से या दूसरे तरीके के जो पर्यावरण चिंतन है उनसे अलग है। दूसरा इसमें एक और अगला चैप्टर है गरीबों का पर्यावरणविद अनिल अग्रवाल। अनिल अग्रवाल बहुत एक महत्वपूर्ण व्यक्ति रहे हैं भारतीय पर्यावरण परंपरा में, जिन्होंने कि centre of science and environment और डाउन टू अर्थ जो पत्रिका है उसकी स्थापना की थी। ये 1970 और 80 के दशक में ये भारत आए वापस, अमेरिका में ये रहते थे, वहाँ पे इंजीनियर थे और इन्होंने पर्यावरण पत्रकारिता के क्षेत्र में कदम रखा और Environmentalism ऑफ the poor यानी कि गरीब लोगों का पर्यावरणवाद जो कि सामाजिक न्याय से और उनके अस्तित्व के संकट से जुड़ा हुआ है, उसके बारे में इन्होंने बहुत ही गंभीर काम किया और आज भी इनकी जो संस्था है centre for science and environment वो बहुत ही अच्छा काम करती है इसके क्षेत्र में। तो अनिल अग्रवाल एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं और बहुत ज़्यादा इन्होंने अपना काम का प्रचार प्रसार भी नहीं किया। और जो दिल्ली में सीएनजी की समस्या है या पूरे भारत में जो प्रोजेक्ट टाइगर है या दूसरी जो पर्यावरणीय संकट है जो एनर्जी से और वाटर से और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से जुड़े हुए हैं, उन पे इनका बहुत ही सार्थक काम है। इसके अलावा जो है उन्नीस सौ बानवे में जो एक ग्लोबल समिट हुआ पर्यावरण को लेकर के, उसमें एक जो कॉन्सेप्ट आया सी बी डी आर, जो है सी बी डी आर मतलब ये हो गया common but common but differentiated responsibility, मतलब सबकी जिम्मेदारी है लेकिन जो गरीब देश है उनकी कम जिम्मेदारी है और जो अमीर देश है उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी। तो उसको भी इन इनकी और इनकी साथी सुनीता नारायण ने वो बनाया था वो पूरा कॉन्सेप्ट। तो ये व्यक्ति हैं अनिल अग्रवाल, बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। इसके अलावा जो है इसमें सतीश धवन के बारे में है और उसके बाद यूरोप के पहाड़ों में तमिल चीते उस उसके बारे में है। धर्मा कुमार के बारे में एक लेख है जो कि महत्वपूर्ण है। तो ये जो है बहुत अच्छे इसमें लेख है जिसमें कि दो इम्पॉर्टेंट चीज़ों के बारे में चर्चा की गई है, लोग और जगहें, यानी कि लोगों के बारे में और कुछ जगहों के बारे में बताया गया कि वो खास क्यों है। दूसरा जो इसका हिस्सा है साहित्य और जीवन। साहित्य और जीवन में वही जो है कि लोग जैसे कन्नड़ के टैगोर, शिवराम कारंत, तो इसमें आपको अगर आप नॉर्थ इंडिया के रहने वाले हैं तो आपको एक बिल्कुल डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव देखने को मिलेगा। फिर इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आत्मकथा लेखन की कला, दक्षिण एशियाई लोग अच्छी जीवनियाँ क्यों नहीं लिख पाते, और इसमें उन्होंने बताया है कि किस तरीके से दक्षिण एशिया में क्या समस्याएं आती हैं लोगों को जीवनी लिखने में।
फिर सुजीत मुखर्जी को लेकर के एक इसमें लेख है। तो इस तरीके से ये पूरी किताब है, इसमें और भी कई सारे लेख हैं। इसमें ज़्यादातर जो लेख है वो पर्यावरण और समाज से जुड़े हुए जो लोग हैं, सामाजिक कार्यों को करने वाले जो लोग हैं, उनको लेकर के इसमें लेख है। तो और इसमें अच्छी बात यह है इस किताब की कि जैसे आप एक एक लेख या दो लेख भी पढ़ सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आप पूरी किताब पढ़ें। तो इस तरह की किताबें इस मामले में अच्छी होती हैं कि अगर आप इसमें पंद्रह पेज भी पढ़ते हैं तो आप एक पूरा मुकम्मल चीज़ आपने पढ़ लिया। इस बात की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप पूरी किताब इसको पढ़ें। तो ये किताब थी आखिरी उदारवादी यानी कि द लास्ट लिबरल. अगर आपने ये किताब पढ़ी है तो इसके बारे में हमें बताएँ, जो हम नहीं समझ पाए, नहीं बता पाए। इसके अलावा कोई दूसरी किताब हो जो पर्यावरण के मुद्दों से जुड़ी हुई हो और अगर आपने पढ़ी है और चाहते हैं कि हम भी पढ़ें तो उसके बारे में भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।